दोस्तों, बांग्लादेश और न्यूजीलैंड के बीच चल रही तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज के पहले मुकाबले में जहां पर बांग्लादेशी टीम ने न्यूजीलैंड को चौंकाते हुए हरा दिया और सीरीज में एक शून्य की लीड बना ली है। अब दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला जो कि उनतीस दिसंबर को Bay Oval Maunganui में खेला जाना है। तो आज के इस वीडियो में हम Bay Oval Maunganui का pitchreport लेके आए हैं और यहाँ पर हम ये समझेंगे कि ये पिच कैसा खेलेगी। जबरदस्त नॉलेजेबल वीडियो है, अंत तक देखिएगा। लेकिन चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन के बेल पर ऑल वाला बटन ऑन कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। साथ ही दोस्तों टेलीग्राम पर हमसे जुटने के लिए वीडियो और चैनल के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप सीधे ज्वाइन हो सकते हैं या फिर टेलीग्राम पर सीधे जाके Cricket Expert बाय विवेक के नाम से सर्च करके भी ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पर टॉस के बाद हम ऑफिशियल pitchreport सबके लिए बिल्कुल फ्री में देते हैं और साथ ही फैंटेसी टीम भी सबको फ्री में प्रोवाइड करते हैं। फिलहाल दोस्तों अगर हम बात करें Bay Oval Maunganui cricket pitch के बारे में तो यहाँ पर भी एक और बैलेंस पिच हमको देखने को मिलती है। थोड़ा सा यहाँ पर बैटिंग आसान होगी in comparison to Napier. Napier में ज़्यादातर गेंदबाजी हावी देखने को मिली थी, लेकिन यहाँ पर थोड़ी अच्छी बल्लेबाजी की हम उम्मीद करेंगे। हालांकि गेंदबाजी फिर भी ठीक ठाक होगी और तेज गेंदबाजों को यह पिच ऑब्वियसली मदद देगा ही। यहाँ पर दोस्तों एक बहुत ही यूनिक डाटा निकल के आ रहा है। यहाँ पर अब तक दस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले हुए हैं, लेकिन सिर्फ आठ मुकाबले कंप्लीट हुए हैं। दो मुकाबले बारिश की वजह से बीच में ही छोड़ देने पड़े थे। तो इन आठ मुकाबलों का अगर हम स्टैट्स देखें तो ये सभी मुकाबलों में पहले इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर पहले इनिंग में बैटिंग अच्छी होती है और जैसे जैसे पिच थोड़ा सा यूज टू होती है, यहाँ पर बल्लेबाजी थोड़ा मुश्किल होती है, गेंदबाजों को ज़्यादा फेवर करने लगती है। तो इन आठ मुकाबलों में पहले इनिंग बैटिंग करने वाली टीम ने सभी मुकाबले जीते हैं, चेज करते हुए आज तक नहीं जीता गया है और पहले इनिंग का एवरेज स्कोर इसलिए यहाँ पर एक सौ अंठानवे का देखने को मिला है। हाईएस्ट टोटल न्यूजीलैंड के नाम है जो कि वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट पांच विकेट पर दो सौ तिरालीस रन का है। तो लोएस्ट टोटल में वेस्ट इंडीज की टीम यहाँ पर एक सौ चौबीस बना के ऑल आउट हुई है। अब दोस्तों इन आठ मुकाबलों में अगर हम स्कोरिंग पैटर्न देखें पहले इनिंग का तो एक सौ पचास से कम कभी नहीं बना है। आप समझ सकते हैं किस प्रकार की यहाँ पर न्यूजीलैंड में जाके अच्छी बैटिंग पिच देखने को मिल रही है। एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर तक का योग एक बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी तक का योग दो बार और एक सौ नब्बे प्लस सबसे ज़्यादा यहाँ पर पाँच बार देखने को मिला है। बाउंड्रीज की बात करें तो नेपियर की तुलना में थोड़ी सी बड़ी बाउंड्री यहाँ पर देखने को मिलती है, लगभग सत्तर मीटर के रेंज की बाउंड्री यहाँ पर देखने को मिलती है। अब दोस्तों दो हज़ार बीस या फिर उसके बाद के अगर मुकाबलों की यहाँ पर टी ट्वेंटी स्टैट्स देखें तो यहाँ पर कुल मिला के चार टी ट्वेंटी मुकाबले दो हज़ार बीस से अब तक हुए हैं, जिनमें से एक मुकाबला वॉश आउट हो गया था और बाकी के तीन मुकाबले कंप्लीट हुए हैं। तो जो फोर्थ लास्ट मुकाबला हुआ था जो कि दो फरवरी दो हज़ार बीस को हुआ था, भारत न्यूजीलैंड आमने सामने थी। भारत एक सौ तिरसठ बनाता है तीन विकेट के नुकसान पर, कीवी टीम एक सौ छप्पन पर आउट अपनी इनिंग को समाप्त करती है नौ विकेट के नुकसान पर और सात रनों से भारत जीत जाता है।
रन तक ही पहुंच पाती है बीस ओवर के गेम में।
इसके बाद का जो मुकाबला होता है थर्ड लास्ट मुकाबला इस वेन्यू का उनतीस नवंबर दो हज़ार बीस को न्यूजीलैंड के सामने वेस्ट इंडीज थी। न्यूजीलैंड यहाँ पर दो सौ तीस रन का विशाल स्कोर बनाता है और जवाब में वेस्टइंडीज की टीम 20 ओवर में 9 विकेट पर एक तक ही पहुंच पाती है। कीवी टीम आसानी से ये मुकाबला जीत जाता है। सेकेंड लास्ट मुकाबला यहाँ पर अगले ही दिन मतलब कि 30 नवंबर 2020 को देखने को मिला है, लेकिन ये कंप्लीट नहीं हो पाता था। न्यूजीलैंड वेस्ट इंडीज के बीच हुए इस मैच में वेस्ट इंडीज पहले खेलने आती है, दो दशमलव दो ओवर में 25 रन बना पाती है और इसके बाद बारिश शुरू होती है और खेल पूरी तरह से यहाँ पर कैंसिल करना पड़ता है। अंतिम मुकाबला इस वेन्यू का पिछले साल नवंबर में देखने को मिला। एक बार फिर से भारतीय टीम थी न्यूजीलैंड के सामने। भारत एक सौ इक्यानवे रन बनाती है छह विकेट के नुकसान पर 20 ओवर में, लेकिन कीवी टीम इस वेन्यू पर मात्र 126 बना के ऑल आउट हो जाती है इस आखिरी टी ट्वेंटी मुकाबले में। तो दोस्तों आपने देखा इन सभी मुकाबलों में पहले इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने ही जीते हैं, जितना कि रिजल्ट निकला है। अगर हम बात करें विकेटों की तो यहाँ पर इन लास्ट चार टी ट्वेंटी मुकाबले में, जिनमें से तीन मुकाबले ही कंप्लीट हुए हैं, तो इन लास्ट तीन मुकाबलों में 40 विकेट गिरे हैं। पहले इनिंग में 12 तो दूसरे इनिंग में 28 विकेट, यानी कि ये ह्यूज डिफरेंस देखने को मिलता है। 200 परसेंट से ज़्यादा विकेट यहाँ पर देखने को मिले हैं पहले इनिंग की तुलना में दूसरे इनिंग में। तो वहीं पर तेज गेंदबाजी कंट्रीब्यूशन 24 विकेट का रहा है, पहले इनिंग के 10 और दूसरे इनिंग के 14, जबकि स्पिनर्स के नाम आए हैं 13 विकेट। इनमें से दो विकेट पहले इनिंग के स्पिनर्स तो 11 विकेट दूसरे इनिंग के स्पिनर्स के नाम देखने को मिला है। अब दोस्तों इस वेन्यू पे अगर हम दोनों टीमों के परफॉर्मेंस की ओर नजर डालें तो यहाँ पर भी बांग्लादेश का परफॉर्मेंस बेहद खराब है। केवल दो टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं, दोनों में ही अपोनेंट टीम न्यूजीलैंड की थी और दोनों ही मुकाबलों में कीवी टीम ने बांग्लादेश को हरा दिया था। अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पर होम टीम न्यूजीलैंड की, तो न्यूजीलैंड ने सभी दस टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं, इनमें से आठ के रिजल्ट निकले हैं और इन आठ रिजल्ट वाले मुकाबलों में पाँच जीते हैं, तीन मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा था और दो मुकाबले यहाँ पर वॉशआउट हुए थे। तो कुल मिलाकर रिकॉर्ड तो अच्छा है, लेकिन रिकॉर्ड तो नेपियर में भी न्यूजीलैंड का अच्छा था, लेकिन बांग्लादेश ने यहाँ पर एक तरह से उलटफेर किया और यहाँ पर भी बांग्लादेशी टीम चाहेगी उलटफेर करके मुकाबला जीतना, लेकिन ये इतना आसान नहीं होगा। वीडियो में इतना ही, अगली बार फिर एक और वीडियो से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।